आज मुझे mummy और parvesh के secret प्लान के बारे में पता चला और वो भी एक वीडियो क्लिप के जरिए। तो रात को मैंने चूल्हे पे खाना बनाया और मौसम एकदम बदल गया, हल्की बारिश भी आई, इसकी वजह से सुबह मौसम बड़ा सुहावना था। मैंने की घर की साफ सफाई, इधर mummy लस्सी दूध लाई और कचरी के सीजन में mummy ने इनको काट के सुखाया था, तो आज उन्हीं की चटनी बनानी थी। पत्थर पर पीस के लस्सी मिला मिला के ये चटनी बहुत टेस्टी बनती है। इधर mummy ने बाजरे की रोटी बनानी शुरू की, सबने खाना वाना खा के फिर mummy और parvesh खेत देखने चले गए और खेतों में जाकर पता चला लगभग एक महीने के अंदर इनकी कटाई शुरू हो जाएगी। तो mummy और parvesh ने प्लान बनाया कि कटाई के टाइम पे ना दोनों माँ बेटा एक महीने रुक के जाएंगे। mummy कितनी भी कोशिश कर लेना, मैं पीछा छोड़ने वाली नहीं हूँ। शाम को पहले खुद तैयार होके मैंने बैग तैयार किए, फिर सारा सामान पैक करके गाड़ी में रखा और अपने गांव वाले घर को बाय बोल के निकल लिए। रास्ते से खरीदे खट्टे मीठे पीले पीले बेर और delhi पहुंचते पहुंचते अंधेरा हो चुका था। सामान को ठिकाने रख के मैंने चाय बनाई और साथ में घर से ही लाई हुई बाजरे की रोटी और चटनी भी खाई।